नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी स्लीव के डिज़ाइन का ट्यूटोरियल बहुत ही आसान तरीके से। ये डिज़ाइन आप लॉन्ग स्लीव के लिए भी बना सकते हैं या थ्री फोर्थ स्लीव के लिए भी बना सकते हैं। यहाँ पर हमारे स्लीव की जो विथ है वहाँ पर इसकी फिनिशिंग देंगे। इसके लिए हमने ये स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई तीन इंच की है। एक साइड से इसको फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई देंगे। ये सिलाई लेने के बाद इसका एक हिस्सा जो ये नॉर्मल है, इसको इस तरह से स्लीव की राइट साइड में प्लेस करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लेनी है। आप चाहें तो यहाँ पर पट्टी फोल्ड करके भी इसकी फिनिशिंग दे सकते हैं। हम यहाँ इसकी चौड़ी थोड़ी स्ट्रिप लेके इसकी फिनिशिंग करेंगे, इसका लुक अच्छा आएगा इसलिए। और फिर इसको टर्न करके इसे रॉन्ग साइड में ले जाना है। पहले इसके ऊपर एक सिलाई देंगे। ये जो मार्जिन है वो हमने स्ट्रिप की ओर में रख दिया है और इसके ऊपर एक सिलाई दे रहे हैं। इसके बाद में इसे टर्न करेंगे रॉन्ग साइड में और इसके ऊपर इस तरह से सिलाई देनी है। फिर दूसरी साइड में आएँगे और इसके ऊपर वाले हिस्से पे सिलाई देंगे। इस तरह से ये चौड़ी स्ट्रिप से यहाँ पर इसकी फिनिशिंग देनी है। साइड में जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम ट्रिम करेंगे। अभी स्लीव को हमें सेंटराइज करना है और सेंटर का जो हिस्सा है हम यहाँ से इस पर थोड़ा मार्क करेंगे। इस तरह से एग्जैक्ट सेंटर में हमें ये मार्क करना है। देखिए ये यहाँ पर इस तरह से इसका मार्क आया है। उसके बाद में हम एक स्ट्रिप लेंगे। ये स्ट्रिप फोल्डेड है और यहाँ इसकी लंबाई हमने ली है ग्यारह इंच की। यहाँ पर लगभग पॉइंट टू फाइव इंच या थोड़ा ज़्यादा हमें ये हिस्सा लेना है और इस तरह से ही सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। ऊपर से हम लगभग एक इंच तक हिस्सा तोड़ देना है और इस तरह से मार्क करेंगे। ये मार्क हमें दूसरी साइड में ले जाना है। ये रॉन्ग साइड में, स्ट्रिप की रॉन्ग साइड में हमने मार्क दिया है। इस तरह से ये दोनों साइड में मार्क आ जाएगा। उसके बाद में स्ट्रिप की इस तरह से पट्टी फोल्ड करके हमें सिलाई देनी है तीनों ओर में।
उसके बाद में इसे इस तरह से स्लीव की राइट साइड में और एक एग्जैक्ट सेंटराइज करके हम इसके ऊपर सिलाई लेंगे। और हमें नीचे ये स्ट्रिप इस तरह से थोड़ी बाहर की ओर रखनी है ताकि इसकी फिनिशिंग दे सकें। यहाँ पर सुई को अटका के दूसरी साइड में आएँगे, फिर वापस सुई को अटकाना है और फिर ये सीधी सिलाई लेंगे। इस तरह से जो हमने मार्क दिया है उसके ऊपर ऊपर ही सिलाई ली है और बीच में अभी हमें ये एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देना है। दोनों साइड से हमने ये यहाँ पर कपड़े को ट्रिम किया, ऊपर इसे इस तरह से कट करेंगे और ऊपर यहाँ दोनों साइड में ये कट देना है। ये कट देने के बाद इस स्ट्रिप को अब हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। दोनों साइड में कट देंगे तो ये अच्छे तरीके से रॉन्ग साइड में टर्न हो जाएगी। फिर इस पट्टी को अभी ऐसे फोल्ड करके इसे पूरा टर्न करेंगे और इसके ऊपर सिलाई देंगे। इस तरह से ये नीचे के हिस्से में भी यहाँ पर इसकी फिनिशिंग हो जाएगी। इस तरह से ये हमारे स्लीव में फिनिशिंग हो गई है। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे ये बीड्स। ये थोड़ी बड़ी साइज़ की मोती है, जिन्हें हमें सुई में पिरो के इस तरह से अटैच करना है। एक साइड में सुई लेके आगे से आगे यहाँ पर हम सुई धागा आगे लेके जाएँगे। यहाँ पर वापस ये मोती पिरोना है, उसके सामने ले जाकर उसकी थोड़ा गैप आगे रखते हुए इस तरह से हमें ये सारे मोती यहाँ पर अटैच करने हैं। इस तरह से हमने ये सारे मोती अटैच कर दिए हैं और फिर रॉन्ग साइड में ले जाकर हमें इसकी गांठ दे देनी है और ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पर अटैच हो गए हैं। गांठ दे देनी है और इसके बाद में धागा हम कट कर देंगे और ये हमारी स्लीव की डिज़ाइन बन के रेडी है। बहुत ही सुंदर सी ये डिज़ाइन रहेगी और बनाना भी बहुत आसान है।
आप ये डिज़ाइन थ्री फोर्थ स्लीव में, हाफ़ स्लीव में, एल्बो स्लीव में बना सकते हैं। इससे इसका लुक बहुत सुंदर आएगा। इस तरह से अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए आगे और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.